नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास lava x2 है या फिर लावा का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप app pinning या फिर screen pinning की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो ये एक तरह की प्राइवेसी होती है जिसे आप यूज़ करके किसी भी पर्सन को अपना फ़ोन यूज़ करने के लिए दे सकते हैं और जो एप्लीकेशन आप खोल के दोगे, पिन करके दोगे, वो उस एप्लीकेशन के अलावा फ़ोन में कहीं पे भी ताका झांकी नहीं कर सकता। तो ये बहुत अच्छा तरीका है और इसके लिए आप चल जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एडवांस पे क्लिक करके स्क्रॉल करेंगे, app pinning का ऑप्शन है, आप इसे क्लिक करके ऑन कर देंगे, ओके कर देंगे। ये वाला ऑप्शन भी ऑन रखेंगे ताकि screen का लॉक पूछे जब ये हटे तो। तो किसी भी एप्लीकेशन को पिन करना है तो पहले उसे ओपन कर लेंगे, बीच वाले बटन से दबा के उसको टास्क बार में खोल लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ऐसे इस पर क्लिक करेंगे, पिन का ऑप्शन आएगा, पिन पे क्लिक कर लेंगे, गॉट it कर देंगे। तो यहाँ पे app pinning ये लग चुका है। आप इस एप्लीकेशन में कहीं पे भी जा सकते हैं, लेकिन अगर बैक करके इसको आप सोचो कि मैं आ, home screen पे चला जाऊं, किसी और एप्लीकेशन को खोल लूं, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये बैक नहीं होगा। अब इसको हटाने के लिए ना आपको टू फिंगर का यूज़ करना है, एक आप टास्क बार पे, एक आप बैक बटन को, दोनों को एक साथ ऐसे टच करेंगे तो आपकी मेन screen आ जाएगी। अब मेन screen पे जब आपसे पैटर्न लॉक पूछेगा, आप अपना पैटर्न लॉक लगा देंगे। तो अब यहाँ पे कोई भी बटन दबाएंगे तो ये सारे के सारे बटन काम करने स्टार्ट कर देंगे। तो इस स्टेप से आप app pinning use कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।